तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको जो है MSI app player का एक बेस्ट वर्जन बताने वाला हूँ, जिसमें आप जो है गेम को प्ले करोगे तो आपको जो इसमें कोई भी लैग प्रॉब्लम वगैरह देखने को नहीं मिलेगा। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो कि मैं जो है यहाँ पर MSI app player में free fire max गेम को प्ले कर रहा हूँ और मुझे जो है इसमें कोई भी लैग प्रॉब्लम वगैरह जो है देखने को नहीं मिल रहा है। मैं जो है इसमें इजिली गेम को प्ले कर रहा हूँ। तो अगर आप भी अपने pc में free fire या फिर free fire max गेम को स्मूथली प्ले करना चाहते हो तो आप जो इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहें। इस वीडियो में मैं आपको जो है MSI app player का एक बेस्ट वर्जन बताने वाला हूँ, जिसमें आप जो है इजीली गेम को प्ले कर सकते हो, आपको जो है कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। तो चलिए फिर दोस्तों टाइम ना वेस्ट करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है कि आपको जो क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेना है एंड यहाँ पर आपको सर्च करना है MSI app player and यहाँ पर आपको जो है ये MSI app player की ऑफिशियल वेबसाइट दिखेगी, आपको इस पर क्लिक करना है एंड यहाँ पर आपको डाउनलोड पर क्लिक करके आपको जो इसको डाउनलोड कर लेना है। तो मैंने जो इसे पहले से डाउनलोड कर रखा है, आप जो इसे डाउनलोड करके अपने pc में इंस्टॉल कर लीजिएगा। एंड इंस्टॉल कर लेने के बाद आप जैसे ही इसे ओपन करोगे तो यहाँ पर आपको जो इसका कुछ इस प्रकार का जो है इंटरफेस जो है देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपको जो है ये प्ले स्टोर का ऑप्शन मिल जाता है। तो आप जो है यहाँ पर प्ले स्टोर को साइन इन करके आप जो इसमें free fire या फिर free fire max गेम जो भी गेम प्ले करना चाहते हो आप जो यहाँ से डाउनलोड करके प्ले कर सकते हो। तो मेरे पास एपीके फाइल पड़ी हुई है, तो मैं जो इसमें एपीके फाइल को इंस्टॉल कर लेता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ पर जो ये free fire max गेम जो इंस्टॉल हो चुका है। तो अब आपको क्या करना है कि आपको जो है इसको ओपन करने से पहले इसकी जो है कुछ सेटिंग को कर लेनी है। तो आपको यहाँ पर सेटिंग पर क्लिक करके इसकी सेटिंग को ओपन कर लेना है। एंड यहाँ पर आपको जो है सीपीयू कोर में क्या करना है कि अगर आपके pc में टू कोर है तो आपको यहाँ पर वन कोर सेलेक्ट कर लेना है। एंड आपको रैम में क्या करना है कि अगर आपके pc में आठ जी बी रैम है तो आपको यहाँ पर चार जी बी रैम सेलेक्ट कर लेना है। एंड चार जी बी रैम है तो आपको यहाँ पर दो जी बी रैम सेलेक्ट कर लेना है। एंड परफॉर्मेंस मोड में आपको जो इसे बैलेंस मोड में कर लेना है। एंड उसके बाद आपको जो यहाँ पर डिस्प्ले में आना है एंड यहाँ पर आपको जो ये रेजोल्यूशन मिलेगा तो आपको जो रेजोल्यूशन ट्वेल्व एट्टी पे सेलेक्ट कर लेना है। ये रेजोल्यूशन जो है एकदम बेस्ट है लो एंड pc के हिसाब से। एंड यहाँ पर डीपीआई में आपको जो है इसे टू फोर्टी पर डीपीआई सेलेक्ट कर लेना है। एंड उसके बाद आपको यहाँ पर ग्राफिक्स में आना है एंड यहाँ पर जो है ये इसे परफॉर्मेंस मोड में कर देना है एंड यहाँ पर आपको जो है इसे ओपन जीएल पर सेलेक्ट कर लेना है। एंड अगर आपको नहीं पता कि ओपन जीएल का मतलब क्या होता है तो मैं आपको बता देता हूँ। ओपन जीएल का मतलब होता है कि अगर आपके pc में कोई भी ग्राफिक कार्ड लगा हुआ है तो आप जो है यहाँ पर ओपन जीएल को सेलेक्ट कर सकते हो। एंड अगर आपके pc में कोई भी ग्राफिक कार्ड नहीं लगा हुआ है तो आप जो है यहाँ पर डायरेक्ट एक्स को सेलेक्ट कर सकते हो। तो मैं जो है यहाँ पर ओपन जीएल पर इसे सेलेक्ट कर लेता हूँ। देन आपको यहाँ पर सेव पर क्लिक करके आपको जो emulator को रीस्टार्ट कर लेना है। तो यहाँ पर आपकी सारी सेटिंग अप्लाई हो जाएगी। एंड उसके बाद अब आपको जो है यहाँ पर गेम को ओपन कर लेना है। तो चलिए फिर अब हम जो है यहाँ पर गेम को ओपन कर लेते हैं। तो जब तक ये गेम ओपन हो रहा है तब तक अगर आप वीडियो में नए आए हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।
तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ पर जो है ये गेम ओपन हो चुका है। तो अभी मैं आपको जो है यहाँ पर इसकी की मैपिंग दिखा देता हूँ कि मैंने जो है यहाँ पर कैसे इसकी की मैपिंग कर रखी है। तो आपको यहाँ पर सेटिंग पर क्लिक करना है एंड यहाँ पर कंट्रोल में चले जाना है एंड यहाँ से कस्टम एच को ओपन कर लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि कुछ इस प्रकार से मैंने जो है यहाँ पर की मैपिंग कर रखी है। यहाँ पर जो है मैंने यहाँ पर ये कंट्रोल बटन के साइज को जो है छोटा करके ऐसे साइड में जो है ऐड कर रखा है। तो आप अपने हिसाब से जैसे मर्जी भी की मैपिंग करना चाहते हो आप जो यहाँ पर कर सकते हो। एंड उसके बाद आप यहाँ पर डिस्प्ले में देखोगे तो यहाँ पर जो है मैंने इसे अल्ट्रा पर कर रखा है और अल्ट्रा पर जो है मेरे pc में free fire max game easily चल जाता है। एंड मैं आपको बता दूं कि मेरे पास कोई भी हाई एंड pc नहीं है। मेरे pc में आठ जी बी रैम है और आई थ्री का प्रोसेसर है और फिर भी इसमें जो है इजीली स्मूथली गेम प्ले चल जाता है। इसमें जो है मुझे कोई भी लैग प्रॉब्लम वगैरह जो है देखने को नहीं मिलता। तो अगर आपके pc में चार जी बी रैम भी है तो आप जो इसे स्टैंडर्ड पर या फिर स्मूथ पर करके गेम को प्ले कर सकते हो। तो चलिए फिर मैं अब आपको जो है यहाँ पर गेम को प्ले करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि कितने इजी तरीके से जो है मैं MSI app player के अंदर free fire max गेम को जो है प्ले कर रहा हूँ। यहाँ पर मुझे जो है कोई भी लैग प्रॉब्लम वगैरह या फिर कोई भी जॉयस्टिक प्रॉब्लम वगैरह जो है नहीं आ रहा है। मैं जो है इजीली इसमें जो है स्मूथली गेम प्ले कर पा रहा हूँ। तो दोस्तों इस तरह से आप भी जो अपने लो एंड pc में इजीली स्मूथली गेम प्ले कर सकते हो। एंड अगर आपके pc में टू जी बी रैम है तो शायद आपके pc में जो है गेम लैग कर सकता है, बट अगर आपके pc में चार जी बी रैम है या फिर आठ जी बी रैम है तो आप जो इसमें इजीली गेम को प्ले कर सकते हो, आपको जो है कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा एंड चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।